उत्तर प्रदेश की सियासत में pallavi patel एक प्रमुख चेहरे के तौर पर जानी जाती हैं, लेकिन इस बार के लोकसभा चुनाव में जिस तरीके से pallavi patel को बड़ा झटका लगा, उससे माना यह जा रहा है कि pallavi patel को अपनी पार्टी की साख बचाने के लिए किसी पार्टी के साथ गठबंधन करना पड़ेगा। लेकिन वो पार्टी कौन सी होगी? क्या मायावती के साथ pallavi patel चुनावी ताल ठोकते हुए नजर आएंगी या फिर चंद्रशेखर आज़ाद रावण उनको अपनी पार्टी में जगह देते हुए नजर आ सकते हैं? जी हाँ, आपको बता दें जिस तरीके से इस बार के लोकसभा चुनाव में 22 प्रत्याशी उतारने के बाद भी pallavi patel एक भी सीट पर जीत नहीं दर्ज कर पाती और उसके बाद yogi adityanath से मुलाकात ने उनकी कहीं ना कहीं राजनीतिक गतिविधियों पर विराम लगा दिया था। माना यह जा रहा था कि केशव प्रसाद मौर्य, anupriyapatel को दबाने के लिए yogi adityanath ने सिराथू सीट से जीत दर्ज करने वाली pallavi patel को मैदान में उतार दिया। लेकिन उसके साथ साथ देखा जाए तो pallavi patel जिस तरीके से ओवैसी के साथ गठबंधन में थी, लेकिन उस गठबंधन का ज्यादा फायदा देखने को नहीं मिलता है। उसके बाद pallavi patel जमकर अखिलेश यादव पर निशाना साधती हैं और ये कहा जाने लगा है कि pallavi patel को अगर अपनी पार्टी का जनाधार बचाना है तो किसी मजबूत पार्टी के साथ खड़ा होना पड़ेगा। हालांकि pallavi patel की मुलाकात ने ये कयासों का बाजार जो है वो गर्म कर दिया था। माना यह जा रहा था कि anupriyapatel की जगह pallavi patel भारतीय जनता पार्टी में ले सकती हैं, लेकिन उस तरीके की जो कवायद थी वो कहीं ना कहीं शांत होते हुए नजर आई। उसके साथ ही अगर देखा जाए तो अब भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से pallavi patel को लेकर चुप्पी साधी हुई है, उससे ये कहा जा रहा है कि ये गठबंधन अभी उतना संभव नहीं है। लेकिन सबसे ज़्यादा अगर देखा जाए, जो सबसे ज़्यादा आसार दिखाई दे रहे हैं वो मायावती की पार्टी में जाने के और चंद्रशेखर आज़ाद रावण के साधने के प्रयास हैं। ऐसे में चंद्रशेखर आज़ाद रावण क्या अब मायावती को मात देने के लिए वो pallavi patel का सहारा लेना चाहेंगे, या इस बार के चुनावी मैदान में pallavi patel को कोई बड़ी सीट देकर खुश करते हुए नजर भी आ सकते हैं। ऐसे में देखा जाए तो मायावती कहीं ना कहीं ट्वीट करके अपनी बातों को, अपनी जानकारियों को शेयर ज़रूर करती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो कार्यकर्ताओं और जनसभाओं के बीच जाकर जुड़ नहीं पा रही हैं। उसका कितना लाभ होगा, कितना फ़ायदा होगा, ये तो देखना बेहद दिलचस्प होगा। फिलहाल अभी तो जो माहौल बनता हुआ नजर आ रहा है उसमें ये कहा जा रहा है कि pallavi patel अभी एक अहम भूमिका में नजर आ रही हैं। फिलहाल इन मुद्दों को लेकर आपका क्या कुछ कहना, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।